हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस YouTube channel knowledge Knorr में। दोस्तों, मेरे एक व्यूअर आकाश गुप्ता, जिन्होंने जानना चाहा है कि NMG train क्या होती है, तो आज के वीडियो में हम Indian railways के NMG train के बारे में जानेंगे। दोस्तों, हमारी Indian railways में बहुत सारी टाइप की ट्रेनें चलती हैं और इन ट्रेनों के कोच और बोगी अलग अलग होते हैं, इसीलिए इन्हें अलग अलग कैटेगरी में बांटा गया है। दोस्तों, ये जितने भी ट्रेन के कोच होते हैं उनकी एक एज होती है, मतलब कि उस एज के बाद वो चलने के लायक नहीं होते हैं। दोस्तों, अपनी इस एज के दौरान कोच का हर 5 से 10 साल के बाद पीरियोडिक ओवरहॉलिंग किया जाता है, जिसे कि POH बोला जाता है। दोस्तों, ऐसे ICF coach जिनकी एज 20 से 21 साल हो जाती है, तो उनकी पीरियोडिक ओवरहॉलिंग के बाद उन्हें ऑटोमोबाइल जैसे कि कार, ट्रैक्टर को गुड्स के रूप में ले जाने के पर्पज से यूज किया जाता है, जिनके खिड़की और दरवाजे पूरी तरह से सील कर दिए जाते हैं। ऐसे ट्रेन को NMG train बोला जाता है, जिसका पूरा नाम होता है New modified goods train, यानी कि NMG rake एक पैसेंजर कोच से मॉडिफाई किया हुआ गुड्स रेक होता है, जो कि ऑटोमोबाइल को ढोने का काम करता है। दोस्तों, इस ट्रेन की लोड कैरिंग कैपेसिटी 12 टन की होती है, जिसकी minimum speed 75 kilometre per hour और मैक्सिमम स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर की होती है। दोस्तों, ऐसे कोच की लाइफ ओरिजिनल डेट से 30 साल तक होती है, जिनके हर 24 मंथ के बाद पीरियोडिक ओवरहॉलिंग किया जाता है और इसके अंदर ऐसी व्यवस्था होती है कि इनके चलने से व्हीकल डैमेज ना हो। दोस्तों, ऐसे रेक को पैसेंजर ट्रेन से मॉडिफाई करके बनाने का मेन रीजन यह है कि ऐसे रैक में गुड्स ट्रेन के मुकाबले कम जर्क होता है। इस तरह से आप समझ गए होंगे कि Indian railways में NMG rake क्या होता है। उम्मीद करते हैं आपको बातें समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you for watching friends.